सीधा ये क्यों नहीं कहते कि मेरे को ये नहीं पता कि अभी मैं क्या बिजनेस करूं, मुझे करना बिजनेस है लाइफ में, अगर एक्चुअल में सच है तो।
Yes sir.
अगर बिजनेस करना है तो आपकी Problem यह है कि आपको ये नहीं पता कि क्या काम करूं, और दूसरी Problem यह है कि पैसा नहीं है।
सर पैसे का तो आपने सोल्यूशन पहले ही बताया हुआ है कि बिज़नेस के लिए बहुत ज़्यादा पैसे नहीं चाहिए, दस बीस हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं।
शुक्र है एक Problem तो सॉल्व हुई। ठीक है, बिजनेस दस बीस हजार रुपए से भी शुरू हो जाता है, तो Problem क्या रह गई?
कि आइडिया या कोई Problem आइडेंटिफाई करना।
आइडिया या Problem, दो अलग अलग चीजें हैं।
सर लॉन्ग टर्म टिकने के लिए मेरे हिसाब से Problem ज़्यादा ज़रूरी है सॉल्व करना कोई।
हाँ, आइडिया इंपॉर्टेंट नहीं है, आइडियाज तो आपको अभी गूगल में पांच मिनट में हजार मिल जाएंगे। तो आइडिया इंपॉर्टेंट है या Problem इंपॉर्टेंट है?
Problem.
क्या वो Problem रियल होनी चाहिए या आर्टिफिशियल ऐसी कुछ होनी चाहिए?
Real sir.
Real Problem क्या होती है और आर्टिफिशियल क्या होती है?
रियल मतलब जो एक्चुअली में लोग फेस कर रहे हो कि जिसका सोल्यूशन निकालने में सही में किसी को कुछ फ़ायदा हो।
तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स अपने आसपास में नजर आती है?
सर अगर ऑब्ज़र्व करें तो डेफिनेटली आएगी बैठ के।
अभी इस वक्त आपकी लाइफ में क्लियर कट Problem नजर आ रही है, वो ये है कि अभी आपको ये क्लियर नहीं है कि मैं क्या करूं और क्या नहीं।
Yes sir.
तो ये आप कैसे फिगर आउट करोगे?
सर जैसा आपने पहले भी बोला कि इंफॉर्मेशन लेके जो इंटरनेशनल लीडर्स है, एक बार इंफॉर्मेशन लेके फिर खुद से बैठ के सोच के कि अब मैं मेरे पास इतना सारा डेटा है, इतनी सारी फील्ड्स है, अब मैं क्या कर सकता हूँ, या या जैसे बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक, एक बार बैठ के मतलब ऑब्जर्व एक्चुअली Problem आइडेंटिफाई करने के हिसाब से ऑब्जर्व करूँ मगर मैं आसपास तो डेफिनेटली कोई Problem मिलेगा ही।
अगर आप इंटरनेशनली वो लोग जो कि Problem Solvers हैं, उनको लोग ENTREPRENEURS बोलते हैं, बट वो एक्चुअल में ENTREPRENEURS नहीं है, वो Problem Solvers हैं। अगर ऐसे Problem Solvers की आप VIDEOS देखो, ऐसे Problem Solvers की आप बुक्स पढ़ो, ऐसे Problem Solvers के बारे में आप स्टडी करो कि इस वक्त क्या-क्या लोग कर रहे हैं दुनिया के अलग-अलग पार्ट्स में, क्या मुश्किल है इसको स्टडी करना?
नो सर,
क्या ये स्टडी करना मुश्किल है या ये एंट्रेंस को क्रैक करना मुश्किल है?
एंट्रेंस डेफिनेटली
अब अगर इसको आप स्टडी करते हो तो कितने दिन लगेंगे स्टडी करने में कि दुनिया में कहां कहां पर क्या क्या हो रहा है, कौन कौन सी कंपनीज को फंडिंग मिल रही है, कौन कौन से स्टार्टअप्स हैं, किस किस इंडस्ट्रीज में, किस किस फील्ड्स में उनको कितनी कितनी फंडिंग मिल रही है। इसको अगर आपको स्टडी करना है तो कितना मुश्किल है?
बहुत आसान है सर।
बहुत आसान है। मानो आपने अगले एक महीने तक यही स्टडी किया, तो इस स्टडी करने से क्या निकला?
क्या क्या और पाथ्स भी है, क्या क्या।
पाथ को भी भूल जाते हैं, ये वर्ड जो है ना, पाथ, आइडियाज, ये सब हमको कंफ्यूज करेंगे। क्या क्या प्रॉब्लम्स है दुनिया के अलग अलग पार्ट्स में।
यस सर।
और ध्यान से एक मेरी बात समझना, जो Problem वहाँ पर लोग फेस कर रहे हैं, या तो अभी यहाँ पर भी वो Problem लोग फेस कर रहे हैं या करने वाले हैं। इंसान फंडामेंटली तो सेम ही है ना, ऊपर ऊपर से देखने में अलग है। यूएस का इंसान, यूके का इंसान और इंडिया का इंसान ऊपर ऊपर से अलग है, अंदर से जो हमारी नीड्स है वो तो सेम ही है। डिजायर आपके अंदर भी है, उनके अंदर भी है, फियर आपके अंदर भी है, उनके अंदर भी है, फीलिंग्स आपके अंदर भी है, उनके अंदर भी है, इमोशंस आपके अंदर भी है, उनके अंदर भी है। रोटी कपड़ा मकान आपको भी चाहिए, उनको भी चाहिए। तो फंडामेंटली तो सब कुछ सेम है, अलग क्या है? तो अगर वहाँ पर आपको नजर आ रहा है कि लोग इस इस तरीके से ये ये काम कर रहे हैं, तो क्या आपको कुछ नजर आएगा कि इंडिया में अभी ऐसा कुछ नहीं हो रहा है? आएगा या नहीं आएगा जब इतना सब आप स्टडी करोगे तो?
आएगा सर डेफिनेटली।
आएगा। तो क्या Problem सॉल्व नहीं हो गई आपकी?
हो गई सर।
सिर्फ कह रहे हो या एक्चुअल में हो गई है Problem सॉल्व?
सर वो मतलब हो जाएगी, मतलब अगर मैं RESEARCH करूँगा प्रॉपर तो।
यही तो करना है। तो आपको समझ आ जाएगा क्या क्या हो रहा है दुनिया में, अलग अलग पार्ट्स में किस किस तरीके से हो रहा है, आंसर मिल जाएगा, Problem सॉल्व। कोई दुनिया के अलग किसी पार्ट में एक Problem को सॉल्व कर रहा है और बहुत अच्छे से कर रहा है, जिसकी वजह से वो बहुत पैसा कमा रहा है, तो अगर इंडिया में भी आप उसी तरह से इंडिया में जो लोग हैं उनकी Problem को सॉल्व करते हो तो क्या पैसा नहीं कमाओगे? सारे इंडिया में जो बिजनेसेस चल रहे हैं, exceptions are always there, but 99% businesses ऐसे ही हैं। उन्होंने बाहर कहीं किसी को कुछ करते हुए देखा और इंडिया में उसका अपना एक अलग वर्जन निकाल दिया। ये भी कह सकते हो कि उसको कॉपी कर दिया उस आइडिया को। हार्डली कुछ ऐसे लोग हैं यहाँ पर जो एक्चुअल में इनोवेटर्स हैं। ध्यान से देखो, जितने भी बिजनेसेस चल रहे हैं इंडिया में वो सब क्या हैं? ज्यादातर कॉपी कैट्स हैं, यानी रियल INNOVATION नहीं है हमारे अंदर, बट कॉपी करने में हम बहुत आगे हैं। स्कूल में यही तो किया है, नहीं? कॉपी करो और अपनी लाइफ की Problem को सॉल्व करो। बट कहते हैं ना, नकल के लिए भी अकल चाहिए होती है, तो थोड़ा दिमाग लगा के कॉपी कर लो, उसको देखो कि इंडिया में वो कैसे रेलेवेंट है वो कॉन्सेप्ट, और इंडिया में उस काम को अच्छे से करो और कमाओ जितना कमाना है। इसमें मुश्किल क्या है? बहुत आसान है।